Hey kids, how are you all? I am Nisha teacher from Ashwamegh Vidyalaya. I will send you the uh, videos of periodic test. So you have to revise 1 to 3 chapters from that and you uh, I will make you revise of chapter 4 counting in tens. हाँ, मैंने आपको बताया था कि कैसे हम काउंटिंग इन टेंस कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऐसे दिया होगा पिक्चर, क्वेश्चंस लिख के दिए होंगे एग्जाम में और आपको उसको करना है। देखो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, बहुत मिस्टेक करते हो आप। How many basket of ten mangoes are there? Ten mangoes के कितने बास्केट है? ये एक बास्केट, दो बास्केट, तीन बास्केट, यानी कि कितना है? तीन बास्केट है, राइट। और, और तीन बास्केट में एक बास्केट में कितना? टेन, तो three into ten equal to thirty. या फिर आप थ्री टाइम्स टेन को प्लस करोगे, ten plus ten plus ten, तो इक्वल टू आपको थर्टी मिलेगा, है ना। How many basket, how many mangoes are there in all? सब मैंगोज कितने हैं? थर्टी प्लस टू, यहाँ से हमें थर्टी मिल गया और यहाँ पे टू। ऐसे करके मैं अलग-अलग क्वेश्चंस को ऐसे पूछूंगी, आपको अच्छे से उसको स्टडी करके लिखना है, ठीक है। टोटल यहाँ पे ऐसे भी पूछ सकते हैं, write the total and write this. बाद में स्किप काउंटिंग पूछ सकते हैं आपको, है ना। स्किप काउंटिंग फाइव का स्किप काउंटिंग, टू का स्किप काउंटिंग, ये सिंपल स्किप काउंटिंग यानी कि टेबल्स जैसा ही है। फिर कन्वर्ट करना एक्सपांडेड फॉर्म और, अम, सेंटेंस फॉर्म में, टेंस एंड वंस के फॉर्म में। सो आपको ये प्रॉपरली ध्यान रखना होगा कि अगर सेवेंटी थ्री दिया होगा तो मैंने पूरा लिख के दिया होगा, बॉक्स बना के भी दिया होगा आपको, सेवन थ्री नाइन फाइव ऐसे करके आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको ऐसे सेंटेंस में दिया होगा और आपको यहाँ पे आगे नंबर लिखना है, three tens plus two ones equal to thirty two, है ना। तो आपको इस तरह से ये करना है। फिर आपको chapter number five, chapter number five क्या है? पैटर्न्स। पैटर्न्स कैसी कि इसके बाद कौन सी पैटर्न आएगी, या फिर आपको एक नई पैटर्न बनानी होगी, वो मैं पूछ सकती हूँ आपको। ये भी पूछ सकती हूँ कि बाद में कौन सी आएगी, apple mango strawberry, apple mango strawberry. यहाँ पे अगर मैंने बॉक्स ड्रॉ किया होता तो आपको स्ट्रॉबेरी ड्रॉ करनी होती है ना। ये आ सकता है कंप्लीट द पैटर्न, आपको समझ के पैटर्न कंप्लीट करनी है, है ना। फिर यहाँ पे पैटर्न पढ़ के आपको समझ के करना है, two three four seven nine, इसको कंटिन्यू करना है आपको, है ना। फिर number patterns, number pattern one three five seven, filling the blanks जैसा ही दिया होगा तो आपको ये कंप्लीट करना है, ठीक है, एग्जाम में। फिर आपको नंबर्स वगैरह में दिया होगा A B C D E F, अलग-अलग पैटर्न्स दी होगी मैंने आपको, तो आपको वो समझ के करनी है। अगर यहाँ पे मैंने आपको क्या दिया होता, अगर मैंने आपको यहाँ पे Four N five P six Q. तो आगे की पैटर्न आपको अगर फोर लिखनी होगी तो कैसे लिखोगे? Seven R eight S nine T, ऐसे करके आप आगे की पैटर्न्स कंप्लीट करोगे, है ना। फिर ये पैटर्न है कि मैंने आपको ये भी दिया होगा एडिशन ऑफ फोर, कोई भी नंबर को एडिशन ऑफ फोर करना होगा तो इसमें डायरेक्टली ऐसे दिया होगा ऐसा एडिशन ऑफ फोर, तो आपको खुद से ये प्लस साइन डाल के इसको करना होगा, ठीक है। हमारी बुक में भी देख ले, फाइव चैप्टर में देखो पैटर्न्स कैसे दी गई थी यहाँ पे, है ना। इस तरह की सब पैटर्न्स दी गई थी ना। यहाँ पे ऐसी पैटर्न्स भी दी थी देखो, तो आपको ये भी पैटर्न फॉलो करना है, ये भी करना है, है ना। इजी है ना सब कुछ। बाद में फुटप्रिंट्स के बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, है ना। ये काउंटिंग इन टेंस का भी आप देख लेना, बिकॉज इसमें से भी मैं वर्ड प्रॉब्लम्स पूछ सकती हूँ, है ना। और चैप्टर वन और थ्री में से मैं आपको क्या पूछ सकती हूँ, वर्ड प्रॉब्लम पूछ सकती हूँ। किसका? इन चीज़ों का। देखो काउंटिंग इन ग्रुप्स का मैं वर्ड प्रॉब्लम पूछूंगी आपको, किस में? हमारे पीरियोडिक टेस्ट में से, चैप्टर नंबर टू में से आपको मैं ये पूछूंगी, है ना, वर्ड प्रॉब्लम पूछूंगी, ठीक है। फिर सीक्वेंसिंग भी पूछूंगी आपको मैं, है ना। सीक्वेंसिंग आ सकता है आपको एग्जाम में, पूछ सकती हूँ मैं आपको सीक्वेंसिंग। असेंडिंग डिसेंडिंग मिसिंग तो आता है आपको। फिर ये वेट वाला भी इजी है, ये वर्ड प्रॉब्लम पूछ सकती हूँ मैं। जो भी वर्ड प्रॉब्लम आगे के चैप्टर्स में है वो मैं आपको इस एग्ज़ाम में भी पूछ सकती हूँ, है ना। वेट के बारे में भी पूछ सकती हूँ मैं आपको, इतना तो पूछ ही सकते हैं, दो तीन क्वेश्चन तो, है ना। वेट के बारे में क्या पूछूंगी, वेट में आपको ये ऐसा लिख के दिया होगा, वही पिक्चर विक्चर वाला नहीं, मोस्टली तो वर्ड प्रॉब्लम ही आएंगे, दो तीन वर्ड प्रॉब्लम्स है आगे के, उसी में से मैं आपको पीरियोडिक टेस्ट में से पूछ सकती हूँ, ठीक है। Okay then do revision, exam आने वाली है। Okay okay bye, see you, have a nice day.